Hello everyone, welcome to Odisha traders chart master group. तो Thursday यानी एक्सपायरी डे के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालिसिस करेंगे। इसके साथ साथ देखेंगे कि ग्लोबल मार्केट में क्या चल रहा है, क्योंकि देखिए हमारा जो मार्केट है ये कम्प्लीटली मैक्रो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंडेड है। अगर ग्लोबल मार्केट में कुछ भी हलचल होता है इसका सीधा असर आता है इंडियन मार्केट के ऊपर। तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है कि हमें डाउ जोन्स का मूव पहले देख लेना चाहिए। तो बेसिकली डाउ जोन्स का मूव पे ही इंडियन मार्केट फुल्ली डिपेंडेंट है। तो जैसे आप देखे होंगे तो कल अगर आप देखे होंगे, कल रात को बहुत सारे लोग जो वीडियो बनाए थे 8-9 बजे तक कि मार्केट में बड़ा गैप अप हो सकता है, क्योंकि डाउ जोन्स में अच्छा खासा एक रिकवरी देखने को मिला था 300-400 पॉइंट का। लेकिन मुझे नहीं लग रहा था कि बड़ा गैप डाउन गैप अप होगा, क्योंकि मैं वेट किया था, इसलिए कल रात को मैं वीडियो नहीं बनाया था, ठीक है। क्योंकि हमें एक अच्छा सेटअप चाहिए ट्रेडिंग के लिए, तो जो कि अगर हम डाउ जोन्स का व्यू को प्रॉपरली देखेंगे तब भी जाके पता चलेगा। तो मुझे जैसे लग रहा था कि ये जो लेवल है 29,600 का लेवल है, बहुत ही एक अच्छा स्ट्रांग सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है, तो इस लेवल से मार्केट को एक फिर से डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, और वही हुआ। एंड लेट नाइट में मार्केट में एक अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला। 15-20 मिनट में मार्केट फिर से नीचे आ गया, 300 पॉइंट 400 पॉइंट नीचे आ गया, ठीक है। तो इसके बदौलत मार्केट में क्या हुआ, आज मार्केट में फ्लैट ओपनिंग हुआ एंड अगेन मार्केट ऊपर की तरफ एक अच्छा खासा मूव दिया मार्केट ने, ठीक है। तो अभी अगर देखेंगे हमारा जो US 30 जो है 160 पॉइंट अप चल रहा है, मतलब थोड़ा पॉजिटिवनेस दिख रहा है। ये जो लेवल है 29,400 का लेवल के ऊपर मार्केट ओपन होने का चांसेस है एंड फिर से ये ट्राई करेगा 29,660 को ब्रेक करने के लिए, ठीक है। अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो हमारा मार्केट के लिए भी अच्छा है। और हमें यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, पहला टारगेट जो हमें देखने को मिलेगा वो रहेगा यहाँ पे, सॉरी वो हमारा जो लेवल रहेगा, मैं अभी ड्रा करके दिखा देता हूँ आपको, ये वाला लेवल है, ठीक है। तो 29,900 का लेवल, इसको ब्रेक करेगा तो और एक बड़ा मूव देखने को मिलेगा टुवर्ड्स the level of 30,500, ठीक है। तो अभी देख लेते हैं हमारा निफ्टी का कंडीशन क्या है। तो निफ्टी में आज क्या हुआ, आज हम क्या कॉल दिया था, बैंक निफ्टी में एक कॉल दिया गया था आपको सुबह सुबह, जिसमें कि 40 to 50 points का मूव आपको देखने को मिला। हालांकि मार्केट में आज जो कंडीशन था हमारा जो है 17,070, ये जो लेवल है कि अच्छा खासा रेजिस्टेंस था, लेकिन आज अनएक्सपेक्टेडली सेकेंड हाफ में मार्केट ने इसको ब्रेक कर दिया।
तो पहले क्या हुआ था देखिए, पहले तो ब्रेक किया था मार्केट यहाँ पे, तो मैं आप लोगों को एक सी का कॉल दिया था जिसमें कि हमारा मार्केट थोड़ा नीचे आ गया, तो हमारा यहाँ पे एसएल तो हिट नहीं हुआ, लेकिन मैं बोला था कि सेफ ट्रेडर अगर आप 17,070 का नीचे मार्केट आ जाता है तो आप यहाँ पे एग्जिट होने के लिए, ठीक है। तो ये ट्रेडिंग का रूल है, तो हम रूल्स के खिलाफ नहीं जाएंगे। तो छोटा सा लॉस आपका यहाँ पे हुआ होगा। और बैंक निफ्टी में बढ़िया सा मूव आपको देखने को मिला। सुबह सुबह जब मैं आपको ट्रेड दिया था 50 पॉइंट्स टू 60 पॉइंट का आपको अच्छा खासा मूव वहाँ पे देखने को मिला और आपका प्रॉफिट हुआ होगा, ठीक है। तो बहुत सारे ट्रेडर का आज क्या हुआ है देखिए, ये जो लेवल है 17,070 का लेवल, सबको एक्सपेक्टेशन था कि इसी लेवल से मार्केट को डाउनफॉल देखने को मिलेगा, लेकिन मार्केट क्या किया, यहाँ पे पहले सुबह का सेशन में इसको नॉक किया, इसके बाद फिर से नीचे आया और इसमें भी हमें पी कॉल लिए थे, एक छोटा सा Hero zero कॉल हम लोग लिए थे, तो इसमें भी प्रॉफिट हुआ अच्छा खासा, 20 रुपीज़ से लगभग 40 रुपीज़ तक हो गया था। इसके बाद मार्केट में फिर से जो ऑफ साइड मूव हुआ और यहाँ पे फिर से डाउनफॉल हो गया, ठीक है। तो ये जो डाउनफॉल ये कंप्लीट नहीं हुआ ना, इसी लेवल से बहुत सारे ट्रेडर ट्रैप हुए एंड मार्केट सीधा फिर से ऊपर चला गया 17,125 का लेवल। तो कल के लिए हमारा ट्रेड सेटअप क्या रहेगा देखिए, ये जो 17,100 का जो लेवल है, ठीक है, ये एक अच्छा खासा सपोर्ट जैसा काम करेगा। अगर मार्केट इसके ऊपर ओपन हो जाता है और यहाँ पे सपोर्ट लेता है तो कुछ देर 5 मिनट का कैंडल भी अगर सस्टेन कर लेता है इसके ऊपर, आप यहाँ पे सीधा सी साइड के लिए जा सकते हैं फॉर ए टारगेट ऑफ 17,000। पहला टारगेट मैं आपको बता देता हूँ, पहला टारगेट जो रहेगा, क्योंकि एक्सपायरी है तो पहला टारगेट हमारा रहेगा ये वाला, ठीक है, 17,200, इसके बाद 17,280, ठीक है। इसको ब्रेक करेगा फिर से हमें 17,400 का टारगेट देखने को मिलेगा। तो मैं फिर से आपको क्लियर कर देता हूँ कि अगर मार्केट 17,420, 425 के ऊपर सस्टेन नहीं करता है तो हमें नहीं सोचना चाहिए कि मार्केट में पॉजिटिवनेस आ गया, ठीक है। ये सिंपल सा एक पुल बैक दिख रहा है, तो 17,420 इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा, एक दिन दो दिन होल्ड करेगा, तब भी जाके हम लोग को फिर से बड़ा मूव अपसाइड में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा सेटअप है हमारा expiry trade के लिए। अगर मार्केट इसका ऊपर ओपन हो जाता है, ये जो लेवल है इसके ऊपर अगर ओपन हो जाता है तो हमें सिंपल सा यहाँ पे सी साइड के लिए जाना है। एंड छोटा सा आपको क्या करना है, Hero zero कॉल मैं कल आपको प्रोवाइड करूँगा, लेकिन ट्राई कीजिए कि ITM call लेके काम करने के लिए, क्योंकि इसमें प्रीमियम डीके कम होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा निफ्टी का सेटअप। और एक चीज़ क्या हो सकती है इसमें देखिए, ये जो लेवल है 17,070 का लेवल, इसका नीचे अगर मार्केट आ जाता है, ठीक है, इसका नीचे सपोज मार्केट गैप डाउन हो जाता है, इसका नीचे फिर से ओपन हो जाता है, तो ये अभी एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जैसा काम करेगा। एंड फिर से हमें टुवर्ड्स 16,950 का लेवल देखने को मिल सकता है। ये एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन है, तो इसी जोन के आसपास आपको पी में प्रॉफिट बुक कर लेना है, ठीक है। तो मुझे नहीं लग रहा कि और बड़ा डाउनफॉल होगा। अगर बड़ा डाउनफॉल हो जाता है तो फिर से हमें 16,800 भी देखने को मिलेगा। लेकिन अगर ये जो 16,950 का लेवल अगर टूट जाता है तो हमें फिर से एक 150 पॉइंट्स का एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। तो ये था निफ्टी का एनालिसिस। तो बैंक निफ्टी का देख लेते हैं। बैंक निफ्टी में क्या हुआ है, बैंक निफ्टी एक अच्छा खासा क्लोजिंग दिया है आज। तो यहाँ पे भी सिंपल सा स्ट्रेटजी है, अगर मार्केट 39,270 इसके ऊपर अगर सस्टेन कर लेता है तो हमें यहाँ पे सिंपल सा यहाँ पे सी साइड के लिए जाना है for a big move up to 39,600, ठीक है। ये एक अच्छा खासा मूव हम लोग को देखने को मिलेगा। तो 39,600 का जो लेवल है कि अच्छा खासा यहाँ पे हमें बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। इसके बाद हम नेक्स्ट के लिए सोच सकते हैं, लेकिन हमारा जो पहला कॉल के लिए जो टारगेट रहेगा Hero zero calls के लिए टुवर्ड्स ऑफ साइड 39,600, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत फास्ट मूव आपको देखने को मिल सकता है। इन the same way अगर ये लेवल से अगर मार्केट को रिजेक्शन मिलता है फिर से हमें क्या देखने को मिलेगा, फिर से हमें मार्केट इसी रेंज में आते हुए दिखाई दे सकता है। लेकिन कल देखिए मार्केट में अभी जो मतलब बैंक निफ्टी में जिस टाइप का मूव दिख रहा है आपको, ये जो लेवल है एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन जैसा दिख रहा है। तो मार्केट अगर ये रेंज में फंस जाता है, ठीक है, 29,250 से आके अगर ये रेंज में आपका फंस जाएगा तो यहाँ पे एक सेलर एक्सपायरी भी देखने को मिल सकता है, कुछ बड़ा बात नहीं है, ठीक है। मतलब 250 से अगर थोड़ा यहाँ पे मिडिल में ओपन होगा तो 38,900 मतलब 39,000, तो ये 200 250 100 250 पॉइंट्स के बीच में अगर मार्केट घूमता है तो यहाँ पे सेलर एक्सपायरी भी हो सकता है। तो ये वाला भी आप ध्यान रखिए। अगर मार्केट का ट्रेंड क्लियर है, अगर मार्केट में बड़ा मूव आपको देखना है तो मार्केट को सिंपल से यहाँ पे 39,270 260 को ब्रेक करना पड़ेगा और ऊपर की तरफ से आपको बड़ा मूव दिख सकता है। नीचे मुझे नहीं लग रहा है कि आज कल आपको बड़ा मूव देखने को मिलेगा। फिर भी मार्केट का कंडीशन जैसे कि कुछ भी बोला नहीं सकता, हमारा टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से जो आ रहा है मैं आपको वही बता रहा हूँ। And as per the market condition again will take the calls, and अगर कुछ अच्छा Hero zero calls मिलता है हम लोग को definitely will try to provide you, ठीक है। And we are going to start a premium group for members. अगर आप ज्वाइन करना चाहो तो हम लोग को टेलीग्राम कर सकते हैं। तो इसमें आपको बहुत बढ़िया बढ़िया कॉल मिल जाएगा जिसमें कि आपको 90% तक एक्यूरेसी मिल जाएगा और अच्छा सा आपका प्रॉफिट हो सकता है। तो thank you for watching our video.